नमस्कार, मैं Abhinav Sonu आप सभी का Aroma Classes से स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोग के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेके आया हूं जिसका नाम है सिंधु जल समझौता। ये काफी महत्वपूर्ण टॉपिक है। यदि आप International Relations पढ़ेंगे तो उसमें आप Indo-Pak Relation, भारत पाकिस्तान संबंध पढ़ेंगे, उस दृष्टिकोण से यह काफी महत्वपूर्ण टॉपिक हो जाता है। तो आइए हम इसके बारे में विस्तार से जानते हैं। देखिए, सिंधु जल समझौता जो हुआ था वह किस वर्ष हुआ है? तो 1960 में हुआ है। किसके बीच हुआ ये तो पता भी होगा, यह भारत और पाकिस्तान के मध्य हुआ है। अगर हम बात करें उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू भारत की तरफ से थे और पाकिस्तान के तरफ से कौन थे? अयूब खान थे। ये वही प्रधानमंत्री हैं जो मिल्खा सिंह को फ्लाइंग सिख की क्या किए थे, उपाधि दिए थे। तो अगर स्टैटिक जीके में क्वेश्चन बनता है कि मिल्खा सिंह को कौन फ्लाइंग सिख की उपाधि दिए थे, तो ये कौन है? अयूब खान है। लेकिन जब भारत और पाकिस्तान के बीच सिंधु जल को लेकर समझौता हो रहा था तो उसमें मध्यस्थता किसके द्वारा किया गया था? विश्व बैंक के द्वारा, वर्ल्ड बैंक के द्वारा किया गया। और उस समय विश्व बैंक के जो अध्यक्ष थे वह कौन थे? यूजीन आर ब्लैक थे। तो ये तीनों नाम काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। भारत की तरफ से कौन रहे हैं? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू, पाकिस्तान के तरफ से अयूब खान, और वर्ल्ड बैंक जो कि मध्यस्थता कर रहा था तो उसके अध्यक्ष कौन थे? तो यूजीन आर ब्लैक थे। अब हम बात करें कि भाई आ, किस प्रकार से ये संधि किया गया, तो देखिएगा कुल छह नदियां जो कि सिंधु और इसकी सहायक नदी हैं, इन सभी नदियों पर क्या किया गया? सिंधु जल समझौता किया गया। तो यदि आपसे प्रश्न पूछ दे कि सिंधु जल समझौता कितनी नदियों पर किया गया है, तो ये छह नदियों पर किया गया। अगर आप इंडियन ज्योग्राफी पढ़े होंगे तो वहां पर हम सिंधु नदी तंत्र के बारे में बतलाए थे और वहां हम बतलाए थे कि किस प्रकार से झेलम, चेनाब, रावी, सतलज, ब्यास और सिंधु नदी मिलकर एक सिंधु नदी तंत्र का क्या करती है, निर्माण करती है। तो इसी सिंधु नदी तंत्र पर क्या किया गया है, सिंधु जल समझौता किया गया। इन छह नदियों को दो भागों में बांटा गया। एक को कहा जाता है पश्चिमी नदी और दूसरे को क्या कहा जाता है, पूर्वी नदी कहा जाता है। पश्चिमी नदी के अंतर्गत कौन कौन है? सिंधु, झेलम और चिनाब को हम लोग किसके अंतर्गत रखे? पश्चिमी नदी के अंतर्गत रखे। और रावी, ब्यास और सतलज नदी को हम किसके अंतर्गत रखे? पूर्वी नदी के अंतर्गत रखे। और इन नदियों के 20% जल का ही उपयोग किसके द्वारा किया जाएगा? भारत के द्वारा किया जाएगा। और 80% जल का उपयोग किसके द्वारा किया जाएगा? पाकिस्तान के द्वारा किया जाएगा। तो इस समझौता में एक महत्वपूर्ण बिंदु यह निकल कर आया कि 80% जल का उपयोग किसके द्वारा किया जाएगा? पाकिस्तान के द्वारा। क्योंकि हमारे यहाँ ब्रह्मपुत्र है, गंगा है, बहुत सारी बड़ी नदियां हैं। अगर दक्षिण भारत में चले आए तो गोदावरी है। तो भारत को नदियों का देश भी कहा जाता है। पाकिस्तान की यदि हम बात कर ले तो पाकिस्तान की प्रमुख नदी जो है वह क्या है? सिंधु नदी ही है। तो पाकिस्तान का दलील था कि मेरा बहुत सारा जो सिंचाई है, इरिगेशन प्रोजेक्ट है, एग्रीकल्चर है, या और भी जो रिवर वैली प्रोजेक्ट है, सब सिंधु नदी पर ही क्या है, डिपेंडेंट है।
और ये हमारी प्रमुख नदी है, इसलिए इसके ज्यादा हिस्से का उपयोग पाकिस्तान को करने दिया जाए। तो इसलिए पाकिस्तान को 80 प्रतिशत जल के उपयोग का क्या दिया गया, अधिकार दिया गया। और तिरासी करोड़ रुपया जो है इसको रिवर वैली प्रोजेक्ट के लिए भी क्या किया गया था, दिया गया था। तो सोच समझते हैं कि 80 परसेंट वाटर जो है वो पाकिस्तान उपयोग करता है और साथ में हम लोग तिरासी करोड़ रुपया जो है यह भी उसको मुहैया करवाया गया ताकि वह रिवर वैली प्रोजेक्ट क्या कर सके, बना सके। तो आप देखते हैं किन नदियों पर ज्यादा अधिकार किसका है। तो देखिए पश्चिमी नदी जो है इस पर अधिकार किसका है, पाकिस्तान का है। हालांकि भारत को बोला गया कि पश्चिमी नदी पर आप रन ऑफ प्रोजेक्ट चला सकते हैं। रन ऑफ प्रोजेक्ट किसको कहते हैं, रन मतलब बहते चलना, यानी कि आप सिंचाई के लिए उपयोग कर लीजिए, डोमेस्टिक सप्लाई के लिए उपयोग कर लीजिए, लेकिन इस पर कोई बड़े बांधों का आप निर्माण नहीं कर सकते हैं ताकि जो जल का प्रवाह अवरुद्ध हो जाए। यानी कि भारत इन नदियों के जल का उपयोग कर सकता है लेकिन कोई बड़ा प्रोजेक्ट नहीं बना सकता है जिसके कारण इन नदियों का जल जो है वह रुक जाए या इसका वॉल्यूम कम हो जाए ताकि वह पाकिस्तान के तरफ नहीं जा सके। तो इसलिए पश्चिमी नदियों पर एक प्रकार से अधिकार किसका है, पाकिस्तान का है। इस पर हम लोग केवल क्या चला सकते हैं, रन ऑफ प्रोजेक्ट क्या कर सकते हैं, चला सकते हैं। लेकिन पूर्वी नदी है, इस पर अधिकार किसका है, भारत का है। तो अगर हम एक बार सम अप करें तो सिंधु जल समझौता को अगर हम सम अप करें तो क्या बोल सकते हैं कि सिंधु जल समझौता किस वर्ष हुआ है, 1960 में हुआ। किसके बीच हुआ है, तो भारत और पाकिस्तान के बीच सिंधु जल समझौता हुआ। भारत के तरफ से कौन थे, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, और पाकिस्तान के तरफ से कौन थे, तो अयूब खान थे। और इस समझौता में मध्यस्थता किनके द्वारा किया गया, विश्व बैंक के द्वारा किया गया, जिसके अध्यक्ष उस समय कौन थे, यूजिन आर ब्लैक थे। कुल छह नदियों पर यानी कि सिंधु नदी तंत्र पर यह समझौता किया गया। इन छह नदियों को दो भागों में बांटा गया। एक को हम क्या कहें, पश्चिमी नदी, जिसके अंतर्गत सिंधु, झेलम और चिनाब आता है, और दूसरा पूर्वी नदी है जिसके अंतर्गत रावी, व्यास और सतलज आती है। इन नदियों के 20 प्रतिशत जल का उपयोग किसके द्वारा किया जाता है, भारत के द्वारा, और 80 प्रतिशत जल का उपयोग किसके द्वारा किया जाता है, पाकिस्तान के द्वारा। तो हम लिखे भी हैं कि पश्चिमी नदियों पर किसका अधिकार है, पाकिस्तान का अधिकार है। हालांकि इस पर भारत रन ऑफ प्रोजेक्ट चला सकता है, यानी कि इस पर कोई बड़े बांध का निर्माण नहीं कर सकता है, सिंचाई के लिए, घरेलू उपयोग के लिए इसका उपयोग कर सकता है। लेकिन पूर्वी नदी पर पूर्ण रूपेण किसका अधिकार है, भारत का अधिकार है। यह वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you आप सभी का।